हेलो फ्रेंड्स, आज हमारा संडे है 11 जून 2023 की मैं बात कर रहा हूँ। तो आज हमारी क्लास नंबर 12 है Legal Gk के रिगार्डिंग। आज भी मैं एक्साइटिंग आपके लिए 5 क्वेश्चंस Legal Gk के लिए लेकर आया हूँ और इस पर्टिकुलर जीके की आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो आप लोग मेरा स्मार्ट एंड लीगल गाइडेंस के नाम से मेरा एप्लीकेशन है जो गूगल प्ले स्टोर के ऊपर भी अवेलेबल है एंड अपना आईफोन के ऊपर भी अवेलेबल है। तो जितने भी लोग इंटरेस्टेड हैं मेरा ऐप डाउनलोड करके इसकी पीडीएफ आप अच्छे से देख सकते हैं। ज़्यादा देरी ना करते हुए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने आता है कि 73rd constitutional amendment हमारी कब आई थी? 1992 को आई थी। और मेरे को जहां तक समझ में आ रहा है ये क्वेश्चन हमने ऑलरेडी कर चुके हैं। तो क्या आपको लगता है कि ये क्वेश्चन हमने 73rd constitutional amendment act का कभी करा है? लास्ट प्रीवियस वीडियोस के अंदर ये हमने क्वेश्चन कवर अप करा है या नहीं करा है? इससे दो फायदे होंगे, एक तो रिवाइज हो जाएगा, दूसरी बात आपकी अटेंटिवनेस पता लग जाएगी कि आप लोग मेरी वीडियोस को और Legal Gk को डेली बेसिस पे कर रहे हो या नहीं कर रहे। ठीक है, तो क्या हुआ था 73rd constitutional amendment act 1992 के अंदर यहाँ पे ना कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया था पंचायती राज को, और जो पंचायती राज सिस्टम था उसको एक संवैधानिक तौर पे दर्जा दिया गया था कि भाई अब ये पंचायती राज सिस्टम भी कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस के तौर पे ट्रीट करा जाएगा। और ये जो पंचायती राज सिस्टम है ये बलवंत राय कमेटी के द्वारा गठन करा गया था। बलवंत राय कमेटी के द्वारा गठन करा गया था। जिस लोगों को नहीं पता ना, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि पंचायती राज सिस्टम जो है कौन सी कमेटी से बिलोंग करती है, तो आपको दिमाग में रखना है बलवंत राय कमेटी। और फॉर्मेशन करा गया था लोकल गवर्नेंस को और ग्राम सभा को। ठीक है, और एक पार्ट नंबर 9 को हमारे संविधान के अंदर एक ऐड कर दिया गया था। कब से? 73rd constitutional amendment act 1992 के अंदर, याद रखिएगा। एक ये मोस्ट पॉपुलर बुक है नाइदर रोज नॉर थोन्स। ठीक है, तो ये बुक किसके द्वारा लिखी गई थी? एग्जाम में एक दो बार पूछा गया है हमारे जुडिशियल एग्जाम्स में, इसलिए हम इन चीज़ों को पढ़ रहे हैं। और एग्जाम में आने वाले टाइम में संभावना पूरी पूरी है ये पर्टिकुलर जो हमारी इंपॉर्टेंट बुक्स होती हैं किसके ऑथर के द्वारा लिखी गई है, कैसे लिखी गई है, इन चीज़ों को हमें याद रखना पड़ता है। तो HR Khanna ji के द्वारा ये बुक हमारी लिखी गई थी। ठीक है, आपको इसकी ना थोड़ी सी बायोग्राफी पढ़ लेना क्योंकि Legal Gk के अंदर ये तो नहीं बताएंगे, बताने लायक होती, बट इन थोड़ी सी ना ये आपको अपना चीज़ों को इन चीज़ों को थोड़ा सा बैकग्राउंड के बेसिस पे पढ़ लेना जिनको आपको अवेयरनेस होती नहीं है कि HR Khanna कौन है। ठीक है, चलिए हम आगे चलते हैं। और डेली Legal Gk की पीडीएफ मेरे को आपको मेरी एप्लीकेशन के ऊपर दिख जाया करेगी, डेली Legal Gk. ये आईफोन के ऊपर भी अवेलेबल हो चुका है ऐप। तो जो लोग Iphone Users हैं आपको बस एक चीज़ ध्यान रखनी है कि my institute app red colour का होता है, वो आपको अपना डाउनलोड करना है। उसके बाद आप जब डाउनलोड कर लोगे ना, वहां पे आपसे कोड मांगेगा, ORG code. तो ORG code हमारा होता है ZPOGS। देखो आपको स्क्रीन के ऊपर भी दिखाई दे रहा होगा ना, ये लिखा हुआ ZPOGS, वो लिख दोगे अपना मोबाइल नंबर OTP लगा के ऐप ओपन अप हो जाएगी। चलिए हम अपना थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन के अंदर 2021 का एक लैंडमार्क जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट का, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत अच्छे से बात को क्लैरिफाई करा था। Rakesh and another versus state of UP and another 2021 supreme court का ये केस है। इस केस के अंदर हमें को क्या समझ में आता है कि अगर कोई भी एक्यूज को हम कन्विक्ट कर रहे हैं, अगर मैं जज होऊंगा या मैं मैजिस्ट्रेट होऊंगा, किसी भी एक्यूज व्यक्ति को अगर मैं कन्विक्ट करना चाहता हूं और कर रहा हूं, तो ऐसे केस में मेरे को उसके सबूतों के तौर पे उसने जो वेपन यूज करा है अपना ऑफेंस को कमीशन करते हुए, अपना अपराध को कमिट करते दौरान, क्या वो सामने जज के सामने पेश होना जरूरी है? सुप्रीम कोर्ट ने बोला not material, it is not necessary. भाई उसने अपराध कर दिया, एक बात प्रूव हो गई ना अक्यूज की, तो बात खत्म हो जाती है। अब वो वेपन कहाँ है जिससे अपराध किया गया है, it is not mandatory, it is not necessary, that's it. तो एक बार रीड कर लेते हैं जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा स्टेटमेंट बोली गई थी। For convicting the accused, recovery of weapon used in the commission of the offence is not necessary. बात खत्म हो जाती है, ठीक है जी। फोर्थ क्वेश्चन, फेमस बुक्स जो है वो महात्मा गांधी जी के द्वारा कौन कौन सी लिखी गई थी? ये 5 बुक्स हैं जो आपको हमेशा याद तो रखनी ही रखनी है अगर आप लॉ स्टूडेंट हो तो। My experiments with truth and songs with prison, Satyagraha in essay and my life in is my massage और God is truth, God is truth. तो ये 5 मोस्ट फेमस बुक्स हैं जो महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखी गई थी। My experiments with truth, songs from prison and Satyagraha in essay and my life is my massage and God is truth. ये याद रखना है आपको, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। This is the last question, क्योंकि डेली बेसिस में हम 5 क्वेश्चन करते हैं, 5-5 के मैं क्वेश्चन की आपको डोज देता हूं। तो Vishesh Kumar Gupta and another versus state of Rajasthan and others, ये केस आपको पढ़ना है। मेरे हिसाब से ये 2018 में I guess आया था, ठीक है। तो आप लोग इसका केस का ईयर अपना गूगल पे या कहीं पे भी अपना रेफरेंस पे सर्च करके कमेंट बॉक्स के अंदर बता दीजिएगा कि फिफ्थ क्वेश्चन जो है हमारा Vishesh Kumar Gupta and another versus state of Rajasthan and another, ये कौन से ईयर का केस है, 2018 का है या 2019 का है, ठीक है। मेरे को इन दोनों ईयर में से कंफ्यूजन है। चलो, तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक बात क्लैरिफाई करी गई थी कि भाई अगर कोर्ट जो है, कोर्ट के सामने मुद्दा आएगा अपनी कोई भी आंसर शीट को रीइवैल्यूएट कराने का, तो यहाँ पे कोर्ट रीइवैल्यूएट नहीं कर सकता है किसी भी कैंडिडेट की आंसर शीट को, क्योंकि court is not a competent authority to reevaluate the answer sheet. और जो ये रीइवैल्यूएशन का जो ये मुद्दा है ये एकेडमिशियन के तौर पे ही ट्रीट करा जाएगा, वही इसके लिए कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है कि रीइवैल्यूएट करा जाए या ना करा जाए। कोर्ट का इसमें कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि court is not a competent authority to reevaluate the answer sheet of the candidate, that's it. Supreme court के द्वारा ये बात क्लैरिफाई करी गई थी बहुत सीधे शब्दों में, क्योंकि बहुत मुद्दे आ रहे थे। तो हम पढ़ लेते हैं एक बार क्या बोला गया था। The court should not re-evaluate और scrutinized the answer sheets of a candidates as it has no expertise in the matter and the academic matters are best left to be the academician के पास में ही वहां पे छोड़ दो भैया, वही डिसाइड करेंगे रीवैल्यूएट करा जाए या ना करा जाए, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास में हमने 5 क्वेश्चंस अपने देखे, एक बारी हम देख लेते हैं। हमने पहले तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पढ़ी थी, इसकी ड्यूटी मैंने आपको बताई है कि कमेंट बॉक्स में बताई गई हमने पहले करा है या नहीं करा, 73rd constitutional amendment act. फिर हमने एक बुक के बारे में पढ़ा, HR Khanna ji के द्वारा नाइदर रोज नॉर थॉर्न्स, ये बुक लिखी गई है। और फिर हमने बताया था Legal Gk आपको मेरी एप्लीकेशन के ऊपर इसकी PDF available हो जाएगी, Iphone Users और एंड्रॉयड यूजर्स दोनों के लिए आ चुकी है। और Rakesh and another versus state of UP and another, इसके अंदर हमने पढ़ा था कि एक्यूज को कन्विक्ट करते दौरान वेपन क्या कौन सा यूज करा है एक्यूज के द्वारा, वो नेसेसरी नहीं है। और महात्मा गांधी जी के द्वारा कौन कौन सी बुक्स लिखी गई थी, my experiment with truth और songs from prison, Satyagraha and essay and my life is massage, ऐसे ना, my life is my massage and God is truth. फिर हमने एक केस पढ़ा था Vishesh Kumar Gupta and another versus state of Rajasthan and another. तो कोर्ट जो है वो रीएवेल्युएट आंसर शीट को नहीं कर सकता because वो कोर्ट जो एक्सपर्टीज अपने पास रखता नहीं है, तो ये एक्सपर्टीज हमारे एकेडमिशियन के पास ही अवेलेबल रहनी चाहिए, वो ही डिसाइड करेंगे, ठीक है। चलिए, तो आपको वीडियो कैसी पसंद आई है, क्लास ये कैसे पसंद आई है, Legal Gk की हमारी 12th class है I guess, हाँ 12th class है। तो 12 दिनों से लगातार हम अपना Legal Gk के कॉन्सेप्ट यानी 12 5 60 क्वेश्चंस के अप्रॉक्स हम अपना कर चुके होंगे। और एक बारी में मैंने एक बारी 4 क्वेश्चंस दिए थे, ठीक है, तो 59 क्वेश्चंस के अप्रॉक्स हम कर चुके हैं 12 दिनों के अंदर। तो हम देखा जाएगा, इसके मैं रिवीजन भी लेके आऊँगा कि 100 क्वेश्चंस के करीब अगर हो जाएंगे जब, तो हम इसकी रिवीजन भी करा करेंगे कि हमारे को याद कितना रह पा रहा है और कितना हम बार बार इसको पढ़ते रहेंगे। बार बार पढ़ने से हमारी रिवीजन भी रहेगी और हमारा क्लास का एक जो हेल्दी कंटेंट है, जो हेल्दी तरीके से लोग देखते हैं, वो उनके दिमाग में बार बार रिवाइज भी रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, नेक्स्ट क्लास के अंदर। I hope आपको Legal Gk की वीडियो पसंद आ रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।